ओके, अभी हम, हमें पढ़ना है क्या? हमारा नेक्स्ट टॉपिक है plant also provide us. Plant और क्या क्या हमें प्रोवाइड करती है? मेडिसिन्स। मेडिसिन्स मीन्स दवाइयाँ। Many of the plants are medicinal plants. Many of plant जैसे बहुत सारे पौधे हैं वो क्या है? मेडिकलिनल प्लांट्स हैं। They provide us Ayurvedic medicines. वो हमें क्या प्रोवाइड करते हैं? आयुर्वेदिक मेडिसिन, दवाइयाँ। जो आयुर्वेदिक दवाइयाँ होती हैं ना, हमें बहुत सारी होती हैं ना, अंग्रेजी दवाइयाँ होती है, हेमोपैथी दवाइयाँ होती है, आयुर्वेदिक दवाइयाँ। आयुर्वेदिक मतलब जो जड़ी बूटियों से बनी हुई मेडिसिन्स होती है ना, उसे हम क्या बोलते हैं? Ayurvedic medicines. Cinchona leaves are use for curing malaria. Cinchona किस चीज़ में यूज करते हैं? मलेरिया। जब भी हमें मलेरिया हो जाती है तो उसके जो लीव्स हैं, चिंचोना के जो लीव्स हैं, उससे हमारी अगर उसको यूज करने से हमारे अंदर जो मलेरिया है वो ठीक हो जाती है। Neem leaves and it barks are used for skin disease. और स्किन डिजीज़ के लिए क्या यूज करते हैं? नीम लीव्स, नीम के पत्तियाँ। नीम के पत्तियाँ से हमारे क्या होते हैं? स्किन डिजीज़ जो हैं वो ठीक हो जाते हैं। Tulsi is used for treatment of cold and cough. तुलसी का किस चीज़ में यूज होता है? कफ, सर्दी और खांसी। जैसे हमें नॉर्मली भी सर्दी खांसी होती है तो हमें ऐसा बोला जाता है ना, तुलसी को चाय, चाय के में तो ऐसा तुलसी पत्ता डाल के भी पियो तो ठीक होती है। और अभी ऐसा कोरोना वायरस फैला है, उसमें भी हम ऐसा बोलते हैं कि तुलसी का काढ़ा बना के पीने से हमें हमारी इम्यूनिटी सिस्टम मजबूत होती है। तो ये हमारे इम्यूनिटी सिस्टम के लिए भी बहुत हेल्पफुल है। इसके लिए हमें तुलसी का काढ़ा बना करके भी पीना चाहिए, हमारे हेल्थ के लिए अच्छा होता है। तो आप बच्चों, आप लोग भी, आप लोग को भी पीना चाहिए, है ना। तो अभी यहाँ पे तीन लिप्स दिए गए हैं, चिंचोना, नीम एंड तुलसी, है ना। उसके बाद है beverage. Many plant give us beverage means आप लोग जानते हैं उसका मीन्स होता है पेय पदार्थ। Okay, many plants give us coffee beans and tea leaves. बहुत सारे प्लांट्स हमें क्या देते हैं? कॉफ़ी बीन्स और टी लीव्स। जो चाय की पत्तियां होती हैं ना, वो भी हमें प्लांट से ही मिलती है। Plant also provide us beverage. और प्लांट से ही हमें पेय पदार्थ प्राप्त होती है, है ना। अगर प्लांट्स हमें चाय कॉफ़ी अगर ना दे तो हम, हमें ऐसा पीने को नहीं मिलेगा। तो प्लांट्स से ही हमें ये, ये चीज़ प्रोवाइड होती है, ठीक है। उसके बाद हमें पढ़ना है क्या? फाइबर्स।
We get cotton and jute as fabric from their plants. और हमें जो कॉटन और जूट जो फैब्रिक है वो कहाँ से प्राप्त होती है? We get plants, हमें प्लांट्स से ही प्राप्त होती है cotton and jute fabric. Okay, also we get rubber from rubber tree and gum from acacia tree. Okay, acacia tree से हमें क्या प्राप्त होती है? गम। फिर also we get rubber from rubber, और जो रबर ट्री है उससे हमें क्या मिलती है? रबर। एंड एसिया ट्री से क्या हमें मिलती है? गम, है ना। अभी आप लोग को समझ में आ गया है। नीचे आपको प्लांट्स के पिक्चर दिए हुए हैं, cotton plant, jute plant, rubber plant and acacia tree. Okay, this is gum, जहाँ हमें, जिससे हमें गम मिलती है। ओके, अभी हमें पढ़ना है पेपर। पेपर कहाँ से हमें मिलती है वो देखते हैं। Okay, we see we get paper from bamboo trees. और सबसे पहले हम सब जानते हैं कि पेपर कहाँ से मिलती है हमें? बम्बू ट्री से। Okay, this days paper also made up of leaf over of squeezed sugar cane. और जो अभी के पेपर्स है वो और किस चीज़ से भी बन रहे हैं? जो स्क्वीज शुगर केन होते हैं, जैसे जब भी हम शुगर केन से रस निचोड़ के निकालते हैं तो जो उसके सूखे छिलके होते हैं ना, उससे भी पेपर अभी बनता है, ठीक है ना। जैसे आपको यहाँ पे पिक्चर में दिखाया गया है स्क्वीज शुगर केन जैसे डैश पेपर, और यहाँ बाम्बू ट्री है, बाम्बू ट्री से भी पेपर मिलता है, और इधर स्वीक स्वीक शुगर केन से भी हमें पेपर मिलती है, है ना। अभी आप देख रहे हो इसमें, ठीक है। अब इसके बाद हमें पढ़ना है wood. We all know that wood हमें कहाँ से मिलती है? प्लांट्स ट्री से ही हमें वुड भी मिलती है, आप लोग सबको पता होगा, है ना। तो देखा आपने प्लांट से और क्या क्या मिलते हैं? प्लांट्स का रूट खा सकते हैं हम लोग, स्टेम खाते हैं, फ्लावर खाते हैं, फ्रूट्स खाते हैं, उसके लीव्स खाते हैं, है ना। उसके प्लांट्स मतलब देखो हमारे लिए कितना इम्पॉर्टेंट है, हम समझ सकते हैं ना कि प्लांट हमारे लिए, अगर प्लांट नहीं है तो हम अपने लाइफ को इमेजिन नहीं कर सकते, है ना। वैसे ही अभी हमें पढ़ना है वुड। वुड क्या का क्या क्या यूज होता है? We all know that alls the plant whether medicinal और फ्रूट्स प्लांट। जैसे हम सभी जानते हैं कि बहुत सारे प्लांट्स क्या है, मेडिसिनल है और कुछ फ्रूट्स प्लांट हैं, और वो क्या हमें क्या करते हैं, है वुड, उनके पास भी वुड है, वो पेड़ है तो पेड़ में मतलब लकड़ियाँ तो होती ही हैं। They wood of different is Trees is use for different purpose जो आ, मतलब वुड है उन ऑफ़ ट्री डिफरेंट ट्री जो डिफरेंट ट्री के वुड हैं उसे बहुत अलग अलग पर्पस से भी यूज़ करते हैं। Some are use to fuel to cook food और whereas some are use to trimmer to make furniture and other wooden object जैसे देखते हो कि जैसे पते कभी प्लांट्स है, हर कोई मोटी नहीं होती, कुछ प्लांट्स छोटी होते हैं, कुछ प्लांट पतले होते हैं, कुछ थोड़े उससे मोटे होते हैं, कुछ जैसे बम्बू ट्री है, मैंगो ट्री है, ये सब क्या है, बहुत विशालकाय थोड़े बड़े बड़े ट्री होते हैं। तो उनकी लकड़, उन उन लकड़ियों से क्या करते हैं, हमें फर्नीचर बनाने में हम उसे यूज़ कर सकते हैं। बट जो पतली हैं छोटे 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 प्लांट्स होते हैं तो वो उन, उनकी लकड़ियों को क्या करते हैं, हम फ्यूल के थ्रू तौर पे यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि पतली लकड़ियों को हम फर्नीचर में तो यूज़ नहीं कर सकते हैं, है ना बच्चों? तो इसके लिए हम क्या करते हैं छोटे छोटे जो जैसे पेड़ के टूटी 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 टहनियाँ होती हैं और अदर्स प्लांट्स है तो उन उनके सूखे हिस्सों को क्या करते हैं हम जमा करके फ्यूल के रूप में, ईंधन के रूप में जला के खाना बनाने के तौर पे काम करते हैं। जैसे अपने गाँव में देखा होगा कि आपकी दादी या मम्मा पापा ऐसा बनाते होंगे चूल्हे पे खाना तो उसमें क्या करते हैं, लकड़ियाँ हम लोग जलाते हैं ना तो लकड़ियाँ जला के खाना बनाते हैं। यहाँ तो मम्मियों के पास गैस है तो गैस पे बनाते हैं तो आप लोगों ने देखा नहीं होगा, लेकिन जब आप गाँव में जाओगे तो आप देखोगे ये चीज़ को कि मम्मी लकड़ियों को भी जला करके खाना बना सकते हैं, है ना। और जैसे जहाँ बड़े बड़े लकड़ियाँ हैं उनका फर्नीचर बनाने में यूज़ होता है, जैसे टेबल कुर्सी है, डोर है, है ना, चॉपिंग बोर्ड है, पेंसिल भी बनती है, वुड से ही पेंसिल बनती है, है ना, आप लोग सबको पता होगा ना। ओके, ठीक है, आपको समझ में आई ना। अभी हमें पढ़ना है कि protection and shade, we grow thorny plants as hedge. We grow thorny जो कांटेदार जो कांटेदार है प्लांट्स वो क्या है, एज हेज। बाड़, जैसे आप लोगों ने देखा होगा कि जो थ्रोनी जो कांटेदार प्लांट्स होते हैं उसे हम क्या में यूज करते हैं, घेरे बाड़ बनाने। बाड़ आप समझ रहे हो, जैसे कि अभी हमने छोटा पौधा लगाया है तो जैसे जंगली जानवर ना घुसे उसमें, उसको बर्बाद ना करे, इसके लिए हम क्या करते हैं, हेज बाड़ लगाते हैं कि वो पौधों को बचाव कर सके। तो थ्रोनी प्लांट का क्या यूज हो रहा है, वो हमारे अदर्स प्लांट को सेव करते हैं, है ना। अभी है trees spread like umbrella and give us shade. Trees क्या करती है, वो हमारे ट्रीज को स्प्रेड अम्ब्रेला की तरह उसे जैसे छाता है तो हमें क्या करती है, धूप और बारिश से दोनों से बचाती है ना, ठीक उसी प्रकार जो कांटेदार प्लांट्स हैं वो ट्रीज को बचाते हैं। अगर माना अभी देखो जैसे गुलाब में क्या है, कांटेदार गुलाब होता है ना, तो हमें गुलाब के पेड़ में जब गुलाब तोड़ते हैं तो हमें क्या कांटा चुभने का डर रहता है। तो गुलाब क्यों में क्यों कांटा होता है, क्योंकि वो उसको है, सेफ करता है, उसको आ, मतलब सुरक्षित रखता है कि कोई इसे हाथ ना लगाए, ताकि वो अच्छे से बढ़े और फले और फूले, ठीक है ना। तो उसी प्रकार है जैसे यहाँ पे दिया गया है कि ट्रीज के ट्रीज को हेल्प करती है थ्रोनी प्लांट्स, है ना। जैसे साइंस फैक्ट में आपको अभी क्या दिया गया कि we cannot imagine our life without plants. अभी हमने पहले भी आपको बताया कि वी कैनॉट इमेजिन, हम ऐसा सोच भी नहीं सकते प्लांट के बगैर तो हमारी लाइफ है हो ही नहीं सकती, क्योंकि हमारी प्लांट्स देखो क्या क्या प्लांट से हमें खाना भी मिलता है, दवाइयाँ भी मिलती है, पहनने के लिए कपड़े भी मिलते हैं, अनाज भी मिलते हैं, है ना, दर, दरवाजे भी मिलते, दरवाजे मीन्स कि फर्नीचर भी हमारा वो प्लांट से ही हो रहा है। प्लांट हाँ, जो थ्रोनी प्लांट्स हैं वो हम लोगों को सेव भी कर सकते हैं। जैसे हम बाड़े बनाते हैं अपने घर घर के चारों ओर देखते हो कि बाड़े भी बनाते हैं तो उसमें कांटेदार लगाते हैं तो जैसे जो जंगली जानवर है वो नहीं घुसते हैं, तो है ना, हमारे ये हमें शत्रुओं से भी मदद करता है। तो देख रहे हो आप लोग कि कितना यूज है हमारे लाइफ में प्लांट्स का। अगर हम प्लांट्स नहीं होंगे तो हमारा लाइफ हो सकता है क्या? नहीं हो सकता है, ठीक है ना। अभी हमें पढ़ना है apart from this plant है मेनी अदर यूजेज। अभी क्या है कि ये प्लांट्स के और क्या-क्या यूजेज हैं वो यहाँ पे दिया गया है। अदर यूज ऑफ प्लांट, और जो उसके और अदर्स और दूसरे क्या-क्या यूज हैं उस बारे में अभी हम पढ़ेंगे। जैसे plant give us oil, plant हमें क्या देती है? ऑयल देती है। Plant give us perfume, plant से ही हमें परफ्यूम भी मिलता है। Some plants are using for making ornament, है ना, इससे ऑर्नामेंट भी बना सकते हैं, आभूषण भी बना सकते हैं। We decorate our home with flower and leaves, हम अपने घर को फ्लावर और लीव्स से डेकोरेट भी करते हैं। A bunch of flower is called a bouquet which a give as a gift. हम गिफ्ट में जैसे कभी एनिवर्सरी में या बर्थडे में जाते हैं तो बुके भी देते हैं ना, a bunch of flower, flower का पूरा जो बंच होता है उसे हम बुके बोलते हैं, which give us gift. Plant make our surrounding beautiful. और <clears throat> सबसे बड़ी क्या है कि प्लांट्स हमारे सराउंडिंग जो हमारे चारों ओर है उसे क्या खूबसूरत बनाती है। अगर प्लांट्स नहीं होंगे तो क्या कितना गंदा दिखेगा, तो हमें अच्छा नहीं लगेगा ना कि एक बिल्कुल कुछ नहीं बंजर दिखेगा। जैसे हम रेगिस्तान में देखते हैं तो खाली रेत ही देखती है, वहाँ प्लांट्स नहीं दिखते, तो हमें अच्छा लगता है क्या? नहीं लगता ना। तो हमारे लिए प्लांट्स क्या है, हमारे सराउंडिंग, जो हमारे सराउंडिंग्स है उसे ब्यूटीफुल बनाता है।
Rubber is made from white milk of acacia tree. और आप सभी जानते हैं कि रबर किससे बनता है? जो white milk of the acacia tree से जो वाइट मिल्क निकलती है उससे ही रबर बनता है। तो देखा बच्चों आप लोगों ने कि प्लांट से हाँ, हमारे जो प्लांट्स हमारे आ, हम प्लांट्स को हम ग्रीन फ्रेंड हम अपने क्या बोलते हैं कि प्लांट्स हमारे ग्रीन फ्रेंड्स हैं, हमारे कितने अच्छे दोस्त हैं। प्लांट्स के बगैर हम अपना लाइफ इमेजिन नहीं कर सकते हैं, है ना बच्चों? अब I hope आप लोग को समझ में आया हो और आप लोग अच्छे से समझें। ठीक है, thank you. बाकी आगे क्वेश्चन मैं आप लोग को दूसरे वीडियो में बताती हूँ। Okay, bye.